Welcome back. इंतज़ार की घड़ी अब खत्म होने वाली है। मैं हूं जुनीश, आप सुन रहे हैं Radio Nation 106.4 FM। आज हमारे साथ हैं Dr. Rana Arun Singh, जो कि कंसल्टेंट हैं न्यूरोसर्जन के, और वो भी कहाँ पर, वो हैं जी Chauhan Medicity Pathankot में। तो मैं और Radio Nation की पूरी टीम तहे दिल से डॉक्टर साहब का स्वागत करते हैं और thanks करते हैं हमारे रेडियो पर आने के लिए।
Thank you so much. मेरा नाम uh, Rana Arun Singh है और मैं अभी कंसल्टेंट न्यूरोसर्जन Chauhan Medicity में प्रैक्टिस कर रहा हूँ और मैंने अपना Neurosurgery का सुपर स्पेशलाइजेशन निमहैंस बैंगलोर से कंप्लीट किया है।
जी, तो आप सबसे पहले हमें ये बताइए कि किस तरह के पेशेंट्स जो हैं न्यूरो में आपके पास आते हैं?
न्यूरो में ब्रॉडली वेरियस कैटेगरीज हैं पेशेंट्स की, तो उनमें जो ब्रॉडली पेशेंट्स हमारे पास जो आते हैं जिसमें मेन चंक ट्रॉमा, जो injury, head injury, spine injury के पेशेंट्स होते हैं। दूसरा स्ट्रोक के पेशेंट, जिसको मैं हिंदी लैंग्वेज में कहूँ तो जो पैरालिसिस के जो अटैक के पेशेंट्स हमारे पास आते हैं, उसका ब्रॉडली मैं आपको आगे बातचीत में बताऊंगा, वो पेशेंट्स मेजर चंक है। उसके अलावा हमारे पास जो कैंसर के पेशेंट्स हैं, जिसमें ब्रेन कैंसर के और स्पाइन कॉर्ड के जो कैंसर हैं उनके पेशेंट्स हमारे पास आते हैं। उसके अलावा हमारे पास दूसरे पेशेंट्स जो कि हमारे पास जो ब्रेन में नसें होती हैं उनके गुच्छे, जैसे बच्चों में जो पानी ब्रेन में पानी जम जाना जिसकी वजह से ब्रेन का प्रेशर बढ़ जाता है, या बच्चों में जो पीठ के पीछे बड़ी गांठ हो जिससे और स्पाइनल कॉर्ड की जो दूसरी प्रॉब्लम हो जिससे बच्चे को चलने में दिक्कत हो सकती है, ऐसे वेरियस प्रकार के मरीज हमारे पास यहाँ आते हैं।
डॉक्टर साहब, आपने ना बहुत अच्छे से समझाया हमारे लिसनर्स को। तो आपने ना एक ट्रॉमा की बात की है, तो सर मैं जानना चाहूँगी और मुझे लगता है मेरे लिसनर्स के लिए भी ये फ़ायदेमंद रहेगा कि ट्रॉमा में, न्यूरो ट्रॉमा में किस तरह की प्रिकॉशंस जो हैं एक व्यक्ति को लेनी चाहिए या फिर कह सकते हैं कि पेशेंट को लेनी चाहिए।
न्यूरो ट्रॉमा जनरली जो न्यूरो ट्रॉमा हमारे पास जो आता है उसके साथ एसोसिएटेड दूसरे ट्रॉमा भी होते हैं पेशेंट को। न्यूरो ट्रॉमा इसलिए इंपॉर्टेंट है because इसमें अगर पेशेंट टाइमली नहीं पहुंच पाता है तो जान जाने का बहुत ज़्यादा रिस्क रहता है। सबसे पहले मैं ब्रॉडली ये बताना चाहूँगा अपने दर्शकों को कि जब भी पेशेंट कोई प्रिवेंटिव मेजर हमें क्या लेने चाहिए, बचाव बचाव सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर बचाव ले लेते हैं तो ये दुर्घटना होने से हम बच सकते हैं और पेशेंट को जान बचाई जा सकती है। तो सबसे पहले मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूँगा कि हेलमेट ज़रूर पहनें, ट्रैफिक के सारे रूल्स फॉलो करें और हमारी जो मैनेजमेंट है वो भी मेक श्योर करे कि हेलमेट कंपल्शन होना चाहिए। हेलमेट से 90% ऑफ न्यूरोट्रॉमा को बचाया जा सकता है और अगर चोट भी लगती है तो वो इतना इम्पैक्टफुल नहीं होती है और उससे वजह से मरीज की जान को ज़्यादा खतरा नहीं होता है। ये पहली चीज़।
अब दूसरी चीज़ मैं ये बताना चाहता हूँ अपने दर्शकों को कि अगर बाई चांस आपने कोई हेड इंजरी विटनेस किया है, आपके साथ में कहीं रोड पे आप जा रहे हैं, तो आप उस टाइम पे क्या कर सकते हैं। सबसे पहले तो आप कोई मरीज की अगर इंजरी होती है, उसको इंजरी साइट ऑफ एक्सीडेंट, जहाँ पे उसका एक्सीडेंट हुआ है, उसको रोड साइड पे लेटाइए और उसको विदाउट मूविंग एनी उसकी गर्दन, उसके हेड को सपोर्ट करके तुरंत एम्बुलेंस को कॉल करके आप Hospital में भेज दीजिए। Hospital में पहुंचने के बाद इतना आप कर सकते हैं। Hospital में पहुंचने के बाद तुरंत हम पेशेंट का अगर न्यूरोट्रॉमा सस्पेक्ट कर रहे हैं तो उसका सीटी स्कैन करा सकते हैं और सीटी स्कैन में इंजरी कैसी है, उस पेशेंट का कॉमा में कौन सा स्केल है, उसके अकॉर्डिंगली हम मरीज को ट्रीटमेंट देते हैं। अगर सर्जरी की रिक्वायरमेंट हो तो हम सर्जरी ऑपरेट पेशेंट को ऑपरेट करते हैं, नहीं तो हम दवाइयों से उसको मैनेजमेंट अंडर ऑब्जर्वेशन रख सकते हैं। सर्जरी का रूल है न्यूरोट्रॉमा में जितनी जल्दी आप पेशेंट को लाएंगे हम और उसका सर्जरी अगर इंडिकेटेड है तो हम उतनी जल्दी उसको सर्जरी परफॉर्म करेंगे, जिससे कि पेशेंट का ऑपरेशन के बाद रिकवरी के चांसेस बहुत अच्छे हैं। तो ट्रॉमा में टाइम का बहुत इंपॉर्टेंट है, खासकर न्यूरोट्रॉमा में पेशेंट को टाइमली Hospital पहुंचाना बहुत इंपॉर्टेंट है।
सर, बहुत अच्छे से ब्रीफली आप एक्सप्लेन कर रहे हैं, हम सच में बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं आपके। और एक बात ना मैं अपने लिसनर्स को बताना चाहूँगी कि अक्सर आपको हल्की फुल्की हेल्थ टिप्स मैं दे जाती हूँ, मगर आज हमारे साथ एक्सपर्ट जुड़े हैं तो इनका जितना फ़ायदा मैं उठा सकूँगी मदद आपकी करने में मैं ज़रूर उठाऊँगी। और आगे एक सवाल मेरे दिमाग में और आया, आपने ना स्ट्रोक की बात की थी, तो स्ट्रोक जो है, अगर मान लो कोई पेशेंट बीपी से लड़ रहा है, बीपी की तकलीफ है उन्हें, या फिर डायबिटिक है, तो उन लोगों को स्ट्रोक आने पर क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए, क्या प्रिकॉशन लेनी चाहिए?
स्ट्रोक एक बहुत ब्रॉड टर्म है। अब मैं अपने श्रोताओं को ये बताना चाहता हूँ कि स्ट्रोक, जिसको हम अपनी हिंदी लैंग्वेज में लकवा भी कह सकते हैं, तो लकवे के बहुत सारे कारण होते हैं, पर ब्रॉडली ये दो टाइप का होता है। एक जिसको हम हेमरेजिक, जिसमें ब्रेन में नस फटने वाला, और दूसरा इस्चेमिक, जिसमें ब्रेन में क्लॉट वाला। ये दो ब्रॉड कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। सबसे पहले मैं, जैसे मैंने न्यूरोट्रॉमा में बताया, मैं सबसे पहले बचाव के लिए बताना चाहता हूँ। तो बचाव के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो रिस्क फैक्टर हैं जिससे ये स्ट्रोक का रिस्क बढ़ता है, उसमें शुगर, डायबिटीज़ और बीपी, हाइपरटेंशन और साथ में स्मोकिंग, अल्कोहल, ये सब इसमें रिस्क फैक्टर हैं। तो अगर कोई आ, मैं अपने श्रोताओं को बताना चाहता हूँ, अगर ये रिस्क फैक्टर वो कट ऑफ कर दें, मीन्स अगर वो शुगर अपना कंट्रोल कर ले, बीपी अपना कंट्रोल कर ले, स्मोकिंग अगर वो नहीं करें, तो स्ट्रोक के रिस्क बहुत कम हो जाते हैं, जिससे बचा जा सकता है। अब मैं बताना चाहता हूँ कि अगर कोई मरीज को स्ट्रोक होता है तो आप क्या कर सकते हैं। स्ट्रोक का जो बिल्कुल क्लियर कट साइन होता है वो मरीज को एक तरफ की कमज़ोरी आ सकती है। अगर उसको लेफ्ट साइड का स्ट्रोक पड़ा है तो उसको राइट साइड कमज़ोरी आती है बा, बाजुओं और पैरों बाजुओं और पैरों में, और अगर लेफ्ट साइड राइट साइड का पड़ा है तो लेफ्ट साइड कमज़ोरी आती है।
पर हर मरीज में ऐसा नहीं होता। कुछ टाइम तो छोटे स्ट्रोक भी होते हैं जिसमें मरीज के आवाज़ में थथलाहट आ सकती है, उसका मुंह टेढ़ा हो सकता है। तो ऐसी स्थिति में जब भी आपको अपने साथ ऐसा कुछ लगता है कि किसी को हो रहा है तो तुरंत आप उसको Hospital लेकर आइए। Hospital लाने के बाद तुरंत मरीज का सीटी स्कैन में हम देख सकते हैं कि वो किस तरह का स्ट्रोक है, उसके बेस पे पेशेंट की मैनेजमेंट होती है। तो न्यूरोलॉजिस्ट मेनली इन पेशेंट्स को देखते हैं। न्यूरोसर्जन का रोल अगर बाई चांस स्ट्रोक की वजह से ब्रेन में बहुत ज़्यादा सोजिश आ जाए और ब्रेन बहुत ज़्यादा स्वेल करने लग जाए तो न्यूरोसर्जन इसमें ऑपरेशन का इंडिकेशन बनता है और ऑपरेट करता है। एक और चीज़ जो मैं अपने श्रोताओं को हाईलाइट करना चाहता हूँ कि पोस्ट कोविड के बाद काफ़ी लोगों में जो खून को पतला करने की दवाई उन्होंने या तो खुद से शुरू कर दी या किन्हीं डॉक्टर्स को राय में शुरू की है बिना इंडिकेशन के, वो भी ऐसे रिस्क को स्ट्रोक को बढ़ाता है। तो मैं उनको ये एडवाइस करना चाहता हूँ कि अगर वो खून पतला करने की दवाई post Covid without any indication के ले रहे हैं तो कृपया ऐसा मत करें और अपने रजिस्टर्ड जो मेडिकल प्रैक्टिशनर हैं उनको दिखाएं। अगर कोई इंडिकेशन है तभी खून को पतला करने की दवाई जो बनी है वो लें, नहीं तो ऐसे ही दवाई लेने से स्ट्रोक के रिस्क और बढ़ जाते हैं।
वैसे तो आप हर सवाल का जवाब वैसे तो आप हर सवाल का जवाब ना बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करके दे रहे हैं। मुझे पता है मेरे लिसनर्स जो हैं एकदम क्लियर हो रहे हैं हर चीज़ के बारे में, मगर मेरे मन में थोड़े से सवाल फिर से आ रहे हैं। और जैसे आपने भी बताया भी है और सुनने में भी आया है कि स्ट्रोक में ना टाइम पीरियड बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो वो उसे ज़रा एक्सप्लेन करेंगे?
स्ट्रोक जो जिसको लकवे का बीमारी कहते हैं उसमें टाइम पीरियड बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि हमारी जो लाइन ऑफ मैनेजमेंट है, ट्रीटमेंट है, वो काफ़ी चेंज हो जाती है। जो हम विंडो पीरियड कहते हैं, अगर कोई मरीज हमारे पास विद इन एक घंटे के अगर लकवे के Hospital में जहाँ पे एंडोवास्कुलर सुविधा उपलब्ध है, जहाँ पे पेशेंट को एंजियोग्राफी वगैरह हो सकती है, अगर वो विद इन एक घंटे के पहुँच जाए तो एंजियोग्राफी के थ्रू क्लॉट को निकाला जा सकता है, जिससे अराउंड 99 टू 100% रिकवरी है। अगर पेशेंट हमारे पास विद इन 4.5 टू 6 आवर्स अगर Hospital में पहुंच जाता है तो जो खून को पतला करने के इंजेक्शन्स हैं वो मरीज को depend upon risk and benefit हम दे सकते हैं अगर पेशेंट उसका कैंडिडेट है, जिससे कि रिकवरी के रेट काफ़ी 90-90% से ऊपर हैं। तो इसलिए टाइम इंटरवल बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि पेशेंट की रिकवरी में बहुत इंपॉर्टेंट है। ब्रेन का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि ब्रेन का टाइम पीरियड है हाइपोक्सिया, अगर उसको ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो वो डेड हो जाता है और रीजनरेशन कैपेसिटी बहुत कम है। तो इसलिए जितना जल्दी आप Hospital में पहुंच के ट्रीटमेंट लेंगे उतना जल्दी ब्रेन का रिकवरी ज़्यादा होगा, और एक बार परमानेंट डैमेज हो गया तो उसका रिकवरी पोटेंशियल बहुत कम।
एक पॉइंट एक पॉइंट आपने बात करी है ब्रेन ट्यूमर की। ऐसी बीमारी का नाम सुनते ही ना लोगों की रूह थोड़ी सी कांप जाती है। कैंसर के जैसे सुन लो, ये बीमारियां ऐसी होती हैं, इन्हें नामुराद बीमारियां कहते हैं और लोग डर जाते हैं। मगर मुझे लगता है कि हमें डरने मगर मुझे लगता है कि हमें ना अगर डिस्कस करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। डरने से अच्छा है कि हम उसको समझें, उससे प्रिकॉशन कैसी लेनी है वो समझें। तो आप इसे थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे ब्रेन ट्यूमर के बारे में?
थैंक यू इस क्वेश्चन को पूछने के लिए। एक्चुअली बहुत टाइम से मैं ये सोच रहा था कि लोगों में ये चीज़ का बहुत भय है कि उनको अगर ब्रेन का कैंसर हो जाता है तो लाइफ उनकी ख़त्म हो गई है या वो बचने के चांसेस बहुत कम है। मैं अपने श्रोताओं को ये ज़रूर बताना चाहता हूँ कि ब्रेन का कैंसर बाकी कैंसर के जो बॉडी के कैंसर हैं उनसे इस हिसाब से अलग है, क्योंकि ब्रेन के कैंसर में ब्रेन को में ऑपरेट करना एज़ कंपेयर टू दूसरे ऑर्गन के थोड़ा डिफ़िकल्ट रहता है और सर्जरीज बहुत लंबी चलती हैं और ब्रेन में हर पोर्शन का कोई ना कोई काम रहता है। तो अगर हम उसको एग्रेसिवली रिमूव करते हैं तो उसमें पेशेंट को पोस्ट ऑपरेटिव प्रॉब्लम आ सकती है। बट ऐसा नहीं है कि ब्रेन के सारे ट्यूमर एक तरह एक तरह से जैसे हैं। कुछ में काफ़ी ट्यूमर ब्रेन के ऐसे हैं जो फैलते नहीं हैं, जिनको हम बिनाइन ट्यूमर कहते हैं, जिनका इलाज बिल्कुल पॉसिबल है। ऑपरेशन से पेशेंट अपनी नॉर्मल लाइफ जी सकता है, पेशेंट की लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो है उसमें कोई अंतर नहीं आता है। तो ऐसे ट्यूमर्स अपने आप आप एमआरआई करवाने के बाद, कोई इमेजिंग करवाने के बाद वो किस तरह का ट्यूमर है अपने न्यूरोसर्जन से मिलिए, और अगर वो आपको एडवाइस कर रहे हैं सर्जरी के लिए तो बिल्कुल उसके लिए जाना चाहिए, क्योंकि कई ऐसे ट्यूमर हैं जो कि ऑपरेशन से बिल्कुल ठीक हो सकते हैं। तो ब्रेन ट्यूमर से घबराइए मत, और ऐसा नहीं है कि इन चीज़ों का इलाज नहीं है। हर एक ब्रेन ट्यूमर के लिए आजकल नई नई ऑप्शंस आ गई हैं, नई ट्रीटमेंट ऑप्शंस हैं, वेरियस इंस्ट्रूमेंट्स आ गए हैं सोफिस्टिकेटेड। तो अगर ये फैसिलिटी जैसे हमारे Chauhan Medicity में माइक्रोस्कोप की फैसिलिटी, ये सब फैसिलिटी है, तो यहाँ पर हम पूरी तरह से सक्षम हैं ब्रेन ट्यूमर का इलाज करने के लिए।
ओके, तो ब्रेन ट्यूमर के एक्चुअली में सिम्टम्स क्या हैं?
ब्रेन ट्यूमर में कभी कभार मेरे पास काफ़ी मरीज आते हैं, इवन यंग पेशेंट्स भी आते हैं जो बोलते हैं हमारे सिर में हेडेक हो रही है और हम स्कैन करवाना चाहते हैं, हमें डर है कि ब्रेन ट्यूमर ना हो। तो मैं अपने श्रोताओं को ये बताना चाहता हूँ कि हर कोई सर दर्द ब्रेन ट्यूमर नहीं होता। ज़रूर आपको कॉन्शियस होकर अपने डॉक्टर के पास जाना चाहिए। बट जो सिम्टम्स बहुत कॉमन हैं जो कि ब्रेन ट्यूमर में होते हैं, एक जो न्यू ऑनसेट हेडेक जो मेडिकल टर्म में बोल रहा हूँ, उसमें यह है कि पेशेंट को अचानक ही एडल्ट में अचानक ही दर्द शुरू हुआ है, पहले उसे कोई दर्द नहीं होता था। दर्द का मोस्ट कॉमनली कॉज माइग्रेन होता है, बट न्यू ऑनसेट हेडेक अगर एडल्ट में है तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि पेशेंट को ब्रेन ट्यूमर हो सकता है। दूसरा सिम्टम दौरे पड़ना, सीजर जिसको हम मेडिकल लैंग्वेज में कहते हैं, वो कई टाइप का हो सकता है। बट अगर मरीज को दौरे पड़ रहे हैं तो तुरंत अपने न्यूरोसर्जन या न्यूरोलॉजिस्ट को कंसल्ट करें और ब्रेन की इमेजिंग करवाएं।
तो ये दो सिम्टम्स जो मैं कहूँगा बहुत कॉमन है। बाकी अगर ब्रेन ट्यूमर का साइज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो वो ब्रेन में प्रेशर डाल सकता है, तो उससे मरीज को सडन जो सीवियर बहुत तेज़ सर दर्द हो सकता है, तुरंत उल्टियाँ आ सकती हैं जो कि बंद नहीं होंगी और चक्कर आके मरीज बेहोश हो सकता है। तो ये सब सिम्टम अगर ब्रेन का ट्यूमर का जो कैंसर का साइज़ बहुत बढ़ गया है तो ये सिम्टम्स आ सकते हैं।
सर आप सर आपकी बातों से ना मेरे दिमाग में सवाल आ रहे हैं। एक बात आपने लास्ट में कही स्पाइन के बारे में, तो ये स्पाइन का न्यूरो में क्या लिंक है? आप बेसिकली लिसनर्स को ना थोड़ा सा इस बारे में एक्सप्लेन कीजिए।
स्पाइन जो है वो भी न्यूरोसर्जन डील करता है, बट स्पाइन ऑर्थोपेडिशियन जो हमारे हड्डियों के डॉक्टर हैं वो भी स्पाइन से डील करते हैं। तो दोनों तरह के स्पेशलिस्ट के पास आप जा सकते हैं। स्पाइन का ब्रॉडली जो क्लासिफिकेशन है वो मैं दो तरह तीन तरह से एक्चुअली बताना चाहता हूँ। एक जो ट्रॉमेटिक स्पाइन है, जैसे सर में चोट का मैंने बताया, ऐसे स्पाइन में भी चोट आके फ्रैक्चर वगैरह हो सकते हैं। दूसरा डीजनरेटिव स्पाइन, जो कि उम्र के हिसाब से लोगों को डिस्क का प्रॉब्लम, ये जो प्रॉब्लम शुरू होती है, तो, तो ये तर, इस तरह का प्रॉब्लम आ सकता है। तीसरा जो है, जो स्पाइन के ट्यूमर और स्पाइन में इन्फेक्शन लाइक टीबी की जो बीमारी होती है, इस तरह की प्रॉब्लम आ सकती है। तो बेसिकली जो स्पाइन ट्रॉमा है उसके लिए सेम बचाव के लिए मैंने आपको बताया कि पेशेंट जब, जब हमारे श्रोता जब भी ड्राइव कर रहे हैं तो केयरफुली ड्राइव करें, क्योंकि बहुत टाइम पे सीट बेल्ट इंजरीज वगैरह की वजह से, मतलब सीट बेल्ट अगर आपने नहीं पहनी है तो उससे स्पाइन की इंजरी हो सकती है, तो अपना सीट बेल्ट हमेशा पहने। और स्पाइन इंजरी अगर किसी को हो रही है तो बिना उसको ज़्यादा मूवमेंट के पेशेंट को एम्बुलेंस से हॉस्पिटल में शिफ्ट करें। पेशेंट की मूवमेंट नहीं होनी चाहिए कि उससे और उनका जो बाई चांस कोई फ्रैक्चर है तो वो और ज़्यादा डिसलोकेट हो सकता है। तो उसके बाद किस तरह का इंजरी है, वो फ्रैक्चर स्टेबल है कि अनस्टेबल है, उसके अकॉर्डिंगली हम कॉल लेते हैं कि पेशेंट को ऑपरेशन का ज़रूरत है कि नहीं, और ऑपरेशन से अगर पार्ट अगर कोई फ्रैक्चर है तो उसको फिक्स कर सकते हैं। ये हमारा स्पाइन ट्रॉमा का है। डीजनरेटिव स्पाइन में स्पाइन डिस्क का जैसे प्रॉब्लम होता है, पेशेंट को डिस्क का प्रॉब्लम होने से नर्व दर्द होती है, पैरों में दर्द जाती है, तो काफ़ी लोगों को लगता है कि इस तरह के पेशेंट को दवाई से च-, काम चला सकते हैं और ऑपरेशन से और परमानेंट पेशेंट बेड पे आ जाएगा। बट मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हम भी 90% स्पाइन पेन में जो बैक पेन होती है उसमें ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं होती है, बट 10% जो पेशेंट हैं जिनमें क्लियर कट इंडिकेशन है, हम उनमें डेफिनेटली बोलते हैं मरीज को ऑपरेशन करवाने के लिए, जिनके रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे हैं। और ये चीज़ जो परमानेंट पैर का लकवा, पेशाब में कंट्रोल नहीं होना, ये सब सिम्टम आने से पहले अगर ऑपरेट करवा लिया जाए तो मरीज से को इन सब चीज़ों से बचा जा सकता है। और लास्ट में आना चाहता हूँ ब्रेन ट्यूमर, स्पाइन ट्यूमर में। स्पाइन ट्यूमर जिस तरह से ब्रेन ट्यूमर है, इस तरह से स्पाइन ट्यूमर का भी इलाज है और उनका भी ऑपरेशन संभव है। अगर आपके पास पूरा सेटअप है तो उसका ऑपरेशन किया जा सकता है और रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे हैं।
पहले पहले तो सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें इतनी सारी बातें समझाई, इतने अच्छे से हर बीमारी को एक्सप्लेन किया, प्रिकॉशन को एक्सप्लेन किया। आपने बहुत सारे कैंसर, ब्रेन ट्यूमर और बड़ी बीमारियों के बारे में ना अच्छे से एक्सप्लेनेशन से बात की है। और जाते जाते आप हमारे लिसनर्स को क्या एडवाइस दे के जाना चाहेंगे, किस तरह से कंक्लूड करके आप उन्हें गाइड करेंगे?
कंक्लूजन में मैं अपने श्रोताओं को यही बोलना चाहता हूँ कि सबसे पहले तो आपको इन चीज़ों की इन ये जब जो जो प्रॉब्लम्स मैंने आपसे डिस्कस की उससे बचे रहें, तो उसके लिए अपना जो भी डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, स्मोकिंग, ये सब चीज़ें कंट्रोल करें, स्मोकिंग बंद करें। हाँ, ट्रॉमा के हिसाब से आप अपनी पूरी जो भी हेलमेट हो गया, अपनी सीट बेल्ट्स, जो भी आपके ट्रैफिक रूल्स हैं वो सारे फॉलो करें। और जो अगर पेशेंट को कोई भी प्रॉब्लम, जैसे स्ट्रोक होता है, पैरालिसिस होता है, जो लकवा जिसको हम कहते हैं, अगर ऐसा होता है तो तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, न्यूरोलॉजिस्ट या न्यूरोसर्जन से कंसल्ट करें। कोई भी सिम्टम्स को लाइटली ना लें। यहाँ पर हम देखते हैं कि बहुत से मरीज जो हमारे पास लकवे के हैं वो दो या तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन बाद पहुँचते हैं, जिसके बाद उनको परमानेंट वीकनेस हो चुकी होती है। इवन हमारे लिए उनका जान बचाना मुश्किल होता है, ऐसी कंडीशन में आते हैं। तो हम चाहते हैं कि मरीज हमारे पास जल्द से जल्द पहुँचे और जो करेक्ट गाइडलाइंस हैं, करेक्ट जो फॉलो हो रही हैं, वो हम चाहते हैं कि हमारे मरीजों को करेक्ट ट्रीटमेंट मिले। तो इन सब चीज़ों से बचा जा सकता है जिससे आप हेल्दी लाइफस्टाइल फॉलो करें। बट अगर किसी को ये चीज़ होती है तो आप तुरंत अपने Hospital पहुँचे और तुरंत उसका जो बेस्ट इलाज है वो पॉसिबल हो पाएगा, तो बेस्ट इलाज आप लें।
Thank you so much doctor साहब, आप इतना कीमती समय हमारे लिसनर्स के लिए निकाल कर आए और उनकी इतनी मदद की। आप सुन रहे हैं Radio Nation और हम आज बातचीत कर रहे हैं Dr. Rana Arun Singh के साथ, जो कि Chauhan Medicity में कंसल्टेंट हैं। और एक बार फिर सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे शो में हमारे साथ जुड़ने के लिए, हमारे लिसनर्स की इतनी मदद करने के लिए।
Thank you so much. मैं बस यही कहना चाहता हूँ कि आपने जो मेरे को टाइम दिया, ये ज़रूर हमारे श्रोताओं तक ये बात पहुँचे और वो इसका लाभ उठाएं और अच्छे से अच्छी ट्रीटमेंट पाएँ।